स्वागत है आप सभी का मेरे अच्छ स्वारत द्वा यूट्यूब चैनल पर आज मैं आपको कार्टक मास के बीश में अध्याय की कता सुना रहा हूँ शुक्राचार बोले कि है सोम्य विश्णु तुमारा राज लेने बास्ते अधिती के गरब से उत्पन हुए हैं यह जैसे भगवान बामन राजा बली के यग में पहुँचे तो सुक्राचार ने उन्हें रोका और कहा कि है राजन यह विश्णु हैं जो तुमारा राज लेने आए हैं यह राजन तुमारे यग में आये हैं इनको कुछ भी मत देना अपनी बुद्धी सुक्कारी गुरू की बुद्धी बिसेश सुक्कारी दूसरों की बुद्धी बिनास करने बाली होती है ये राजन अपने मन से जो कार करता है वो सुखकारी होता है लेकिन गुरू के केने अनुसा जो चलता है वो है परम सुखकारी होता है और दूसरों की कहे में जो बंदा चलता है उसका बिनास हो जाता है इस्त्री की बुद्धी प्रल्यकारी होती है और जो इस्त्री के कहें में चलता है वैबिनास को निमंतर देता है जो सत्रूओं का हित्र करने बाला हो उसको अवस्य मारना चाहिए सायक के नास होने पर कुछ उपाय नहीं चलता बली बोला कि हे गुर्देव धरम माग ब्रोधी बाते नहीं करनी चाहिए जो विष्णू आप दुनिया को देने वाले हैं जो विष्णू पूजिनिये हैं विष्णू विष्णू के प्रसंद करने के बास्ते लोग ना जाने क्या क्या प्रत्न करते हैं और जो साक्यात विश्णु मेरे द्वार पर आए हैं एक से बढ़कर के और मेरे लिए क्या चाहिए किसी दरिद्र से वी विश्णु को दिया दान अख्य होता है परमभक्ती से इस्मर्ण किये गए पुरसुत्म भगवान पवित्र हैं दुष्ट बुद्धी बाले भी अगर विश्णु का इस्मर्ण करते हैं वह भी पवित्र हो जाते हैं जैसे इच्चा बिनाभी इस्वर्ष की हुई अगनी जलाती है जिसकी जिब्या में हरी ऐसे दो अक्यर हैं वह पुरस आगमन रहत विश्णु लोग को प्राप्त होता है एक गुरुजी अगनी में वा ब्रा किर्टक्य है मेरा तो जीवन सपलो गया ऐसे बली नाम दानव के बोलते हुए बामन रूपधारी भगवान यग्यस्तान में आए सूत जी कहते हैं कि बली ने विश्णु जी को अर्ग दिया नेत्र में अश्रु युक्त बली बोले आज मेरा जनम सपलो गया मैं किर्टक्य हूँ ये सब रिशी लोग किर्टक्य हैं पूर्व की तपश्या का फल है मैं धन्य हूँ किर्टक्य हूँ भाग्यबान हूँ मैं तुमारा नोकर हूँ कहो मुझे क्या गया है बामन बोले हमको तपश्या करने के लिए तीन पक धारती तू ऐसे बचन सुन वली नाम दानम प्रत्वी से ले कहा राजी क्यों नहीं मांगते ग्राम मांगो नगर मांगो जो तुम्हें चाजी ये बूँ मांगो शूती जी कहते हैं वह सुनकर रिशी बेज़दारी विश्नु जी बोले बैराग्य दिखाते हूँ वह बिले कि है देवेंद्र सुनो गुप्त से खेत्रीयों के बस में उनकी आग्या से सव रहते हैं जो परंपत को प्राप्त होते हैं। सब जीवन को अपने समान देखने सांत चितवाले ऐसे रशीयों का सुवाब होता है। भ्रहमण क्लाइंपया दाना चाहिए। ब्राम्मड भी छटा अंसत पस्या का देव है प्रत्वी दान का मैत्तु हम कहते हैं हमने छोड़ दूसरा कहने को कोई समर्त नहीं है जो लोग कुटुम बाले विद्वान को प्रत्वी देते हैं वो फिर आवा गमन से दूर हो जाते हैं जिसने भूमी दी उसने सब कुछ दि देता है उसको अनंत गुना फल प्राप्त होता है गंगा जी के टट में जो कोई बिदी से भी अश्व में यग करता है उसको जितना फल मिलता है उससे दूना धन उस दूना फल प्रत्वी दान से मिल जाता है भूमी दान के समान दूसरा दान नहीं और सब पापों का नास क प्रत्वी संबन्द थ्यास सुनू जिसके सुनने से भूमिदान के समन फलोगा। बिलाप करने लगा। बिना पुत्र बिना धन जन्म दिक्कार है। धर्म, आदिती, पूजन, आचार, इस्नान, रहत जो जन्म है उसे दिक्कार है। चाहे चांडाल हो या भागिवान, दरिद्री पुलुस का सभी साथ छोड़ देते हैं, कोई भी दरिद्री का साथ नहीं देता। जो लोग आसा के दासे हैं, बे सब के दासे हैं, जिनकी आसा दासी है, उनका सब लोग दासे हैं। सास्त्रों के जानने बाले दरिद्री गोंगे समान रहते हैं। दरिद्र रूपी महा संगा में जिसनों पकड़ा उनको छुड़ाने बाला कोई नहीं। दुख से दुख दरिद्रिता, दरिद्रिता में बहुत इस्त्री बहुत पुत्रवाला अती दुखी होता है। हे राजन भूमीदान का उत्तमका जिसके देने से मनुष को मनुरत करे शो प्राप्त हूं। ऐसा बिचार करके हे बाले बुद्धिवान धीर बद्रमती नामक ब्रामण श्त्री सहत को सम्मी नामक नगर में गया। वह है ऐसर योगत शुगोष नाम ब्रामण के पास जाकर बोला हे बाले हमें पांच हात भूमी मांदेओ। धरम में प्राप्त शुगोष कुटुमी ब्रामण को देख मन से प्रसन ब्रामण का पूजन करके बोला हे बद्रमते में कृता क्यों मेरा जीवन सपल है। मेरा कुल इस्तुति करने लाग हो गया जो आपने मुझसे प्रत्वी मांगी। प्रत्वी दान के समान कोई दान नहीं है। ऐसे मंत्र सुगोष ब्रामण ने ब्रामण के सामने कहे और उनको प्रत्वी दी। सुगोष भूमिदान के प्रवासे विश्नु जी के मंदर में प्राप्त हुआ जहां जाकर सुख को प्राप्त नहीं होते। पूर जनम इस्मरन प्राप्त करव है महा भाग्यवान उत्तम सुख को प्राप्त हुआ। सो भद्रमती से ने भी मांगने से मिली हुई प्रत्वी का उपयोग किया। विश्नु भगवान ने खा कि भद्रमती नामक ब्रामण को अत्यंत ऐस्वर दिया। और कोटी बंस युक्त उत्तम मोक्य दिया। इस कारण है दैतिपते तुम सब धर्मों से युक्त हुँ। और मुझे तीन पग प्रत्वी दो। मोक्य के बास्ते हम उत्तम तफश्या करेंगे। बली ने आनंद से भगवान को प्रत्वी दान देने के बास्ते जलियोग लोटा लिया। उसमें टोंटी लगी थी। इतने में तपोबल से सुक्राचार ने उस टोंटी के अंदर प्रिवेश किया। ये बाद विश्णु जी ने जान ली टोंटी छिंदर में कुशा छोड दी उस कुश कोटी शूर समान कुशा ने देत्राचार की आंख फोड़ दी। तव सुक्राचार देत्यों से बोले अस्त्र के तुल कुशा को देखो। बली ने विश्णु जी को तीन पग प्रत्वी दी। उसी समय विश्वात्मा भगवान ब्रह्म लोग को परियंत बढ गए। भगवान ने दो पगों से प्रत्वी को नमाप लिया। भगवान ने उस पाम से ब्रह्मांड के अंत तक सारा भू मंडल नाप लिया। तुम्हे नमस्कार है। ब्रह्माद करमगारव परेश परमात्मा रूब ब्रह्मादी से शेष्ट अकिल रूपदारी तुम्हे नमस्कार है। हे परेश ब्रह्मादिके स्वामी हे परमानंद परमात्मा ब्रह्मादिकों से परमसरातन जगत गुरुतुमें नमस्कारिस पकार इस्तुति किये गए। महा बिश्णु ने रस्ते हुए ब्रह्मादि देपतां को अपना पद देकर आवे किया। लच्मिपती भगवान ने बली देते को बांध कर भोग युक्त रसातल में स्तान दिया। ब्रह्मादि ने अपने कमंड़ से भगवान बिश्णु के चरणों का अवसे किया जिससे गंगाजी उत्पन्नु ही। रिश्णी लोग कहते हैं कि मा विश्णु ने बिरूचन के लड़के को गोर सर्पों से युक्त रसातल में भेज़ दिया। इस्तुति की गंदर्वों ने गीत गान किया फिर बामन रूप को नमस्कार किया। इस प्रगार बड़ा करम देख ब्रह्मादिक मुनियों ने पुर्शुतम भगवान को प्रणाम किया। शर्बूतात्मा बामन रूप भगवान विश्णू की आलूक रूप को ध्यान में देखते हुए सभी तपस्या करने लगे। विश्णू जी के पाम से उत्पन गंगा का ऐसा प्रबाव जिसके इस्वनन मात्र से ही सब पाप दूर हो जाते हैं। हे राजन मनिश्यों से जिसकी हड्डी का भस्म गंगा में छोड़ी जाती है। वह हैं चाहे मापापी भी हो परमपद को प्राप्त होता है। हे राजन सुनो गंगा सब पापों का नास करने वाली है। गंगा जल से बिंदु मात्र से नरकों का भह जाता है। हे राजन मुनियों ने जो पाप कहे हैं बेशब गंगा की बिंदु मात्र से नश्ट हो जाते हैं जो पुरुष इस अध्याय का पठन करता है वह सुनता है देवाले में सुनाता है उसे हज्जार असमे यगे का पल प्राप्त होता है बुल रादा कृष्ण भगवाने की है